असलाम अलेकुम वरहमतुल्दाही वबरकादू दोस्तों क्या हाल चाल है भाई सब ठीक ठाक बढ़ियां तो आज हम बात करेंगे एर ब्लोर की एर ब्लोर इसलिए बोल रहा हूं कि क्या आम तो पर उसको हम एर ब्लोर ही बोल रहे हैं सबसे पहले तो मैं हमारे उन भाई का शुक्रिया दा करना चाहूँगा जिन्होंने बड़ी मेहनत से हमारे पिछले वीडियो का इंगलीश सब्टाइटल बनाया है आपका बहुत बहुत शुक्रिया भाई दोस्तों मैंने अपने सारे वीडियो को अवेलेबल कर दिया है कोई भी भाई किसी भी वीडियो पर सब्टाइटल डाल सकते हैं चाहे इंग्लीश में चाहे बंगाली जो भी आपको अच्छा लगे आप कर सकते हैं ताकि दोस्तों काफी फायदा हो शुक्रिया पार्ट फूर ए एरियेशन दोस्तों अगर मैं आपको ये सवाल पूछू कि बाइफ लॉक में एरियेशन क्यों देते हैं तो शायद 99% लोगों का जवाब होगा ऑक्सीजन देने के लिए पर सिर्फ ये ही एक वज़े नहीं है अगर ऐसा होता तो समंदर में, नदी में, बड़े-बड़े डैम में और बड़ी-बड़ी लेक में जहां कोई एरियेटर लगावा नहीं है वहां इतनी इतनी बड़ी-बड़ी मश्लियां कैसे जिन्दा रहती भाई एक्शली हमको जितनी बड़ी दुनिया जमीन के उपर नजर आ रही है न उससे ज्यादा बड़ी दुनिया पानी के अंदर है जितने जानदार जमीन के उपर रहते हैं उससे बहुत ज्यादा जानदार पानी के अंदर रहते है वहां लेक में, नदी में, समंदर में कौन से भाई साब ने जाके एरियेटर लगाया है भाई नहीं दोस्तों बलके वहाँ पर बाया फ्लॉक सिस्टम पूरी तरह कुद्रती तोर पर काम कर रहा है और यह सारा निजाम जो है जो उपर वाला चला रहा है वो अपनी कुद्रत से ही चला रहा है यह एरियेटर कैसे काम करता है यह टैंग में कितने एरियेटर की जरुवत है और कितनी जरुवत है और क्यूं है यह सब में बात करेंगे यहां से हम थोड़ा सा साइन्टिफिकली बातें करना शुरू करने वाले हैं इसलिए आपनी सीट वेल्ट अच्छे से बान लीजिए गा सबसे पहले तो आप इसको एर ब्डूवर बुलना छोड़ दीजे क्योंकि एर ब्लूवर कई قسم के होता है जैसे के कुछ एर ब्लूवर तो सिर्फ साफ़सफाई के काम में आते है साफ सफाई करते हैं कर्पिट हगबरा साफ करते हैं वो भी air blowher है बटी वोगबरा में लगे होते हैं वो भी air blowher है क्योंकि صिर्ف air blowher भोलने से गलत फैमी पैदा होती है और हुई भी है ऐसा केस हुआ है कि किसी भाईी ने साफ सफाई वाले जो एर बुलोर होता है ना मरा उसको लगा दिया और थंडी का जमाना है रात का वक्त दबा के एर दे दी उसमें टैंक में और मश्लियां थंड से सबके सब इन्ना लिल्लाव इन्ना इले राजून हो गया उनका यानि के राम नाम सत्य अब मश्लियों के पास तो स्यूटर था नहीं और ना ही वो टैंक से बाहर निकल कर कहीं अलाव की गिर्द बैड़ कर सेख सकती है थी तो सुबा हुई तो पता चला सब साफ एक छोटी सी गलती और बड़ा नुकसान और ऐसा क्यों होता है पता है ये है चूरन वाले वीडियोज देखने का साइड इफेक्ट चाहे वो इंडियन चूरन हो या इंडोनेशियन चूरन देखा और सुना और कर लिया क्यों हो रहा है क्या हो रहा है वो नहीं माद़ तो भाई सबसे पहले तो इसको आप air blue और बोलणा चोड़ दो और समझना चोड़ दो तो इसको हम बोलेंगे क्या इसको बोला जाता है air pressure pump या compressor जिसमें हम air फेकने की speed और quantity को kontrol कर सकते हैं तो ये है सबसे पहला right number दूसरी और सबसे बड़ी बात कि air pump क्या देखकर खरीदेंगे क्या सिर्फ HP देखकर खरीदेंगे नहीं क्यों चलिए आप खुदी भी बताईए जब आप मशलियों का दाना यानि उनका खाना वगरा खरीदते हैं फीड वगरा खरीदते हैं तो क्या देखकर खरीदते हैं यही न कि उसमें प्रोटीन कितना है, विटाइमिन कितना है, कार्भाइडरेट कितना है, वगएरा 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 या यह देखकर खरीदते हैं कि दाने की बोरी कितने की लोगी है जाहिरी सी बात है कि आपका जवाब होगा कि प्रोटीन और देखकर खरीदा जाएगा क्यों? क्योंकि यही चीज हमको मशलियों को देना है यह यह कि मशलियों को इसी चीज से सरोकार है कि उनको कितना और कैसा खाना मिल रहा है मशलियों का इससे क्या लेना देना है कि आपने कितने की लोगी बोरी खरीदी है और उसके लिए कितना पैसा खर्च किया है ये तो सेकंडरी चीज़ है ना भाई तो भाईयो इसी तरह जब एर पम लिया जाएगा तो सबसे पहले ये देखा जाएगा कि इससे हम मशलियों के टैंग में कितनी एर दे सकते है और किस प्रेशर की एर दे सकते है और इसलिए हमको उस एर पम का LPM और KPA या MPA देखकर खरीदना होगा यानि आसान भाषा में LPM लीटर पर मिनिट यानि के वो पम आपका कितने लीटर पर मिनिट हवा फेक रहा है और किस प्रेशर से फेक रहा है या किस प्रेशर से फेक सकता है HPA कितना है ये सेकेंडरी चीज है कितना उसके खर्चा होगा वो सेकेंडरी चीज है पर में चीज जो हमको एर पम लेना है तो उसके लिए हमको LPM और KPA देखना होगा उम्मिद आप समझ क्या होंगे और दूसरी बात यह है कि Air देना क्यों है क्या सिर्फ DO के लिए DO मतलब Dissolve Oxygen क्या सिर्फ DO के लिए हमको Air देनी है नहीं सिर्फ DO के लिए नहीं देनी है बलके जैसे के आप मेंसे कुछ लोग जानते होंगे कि जब मचली नंबर दो करती है मतलब Stool मतलब Toilet आसान भाशा में पाखाना छी जी जी हाँ तो खेर जब उसमें से Ammonium पैदा होता है तो उसका Formula है NH4 Plus Plus या माइनस जहां भी आया मतलब Electric Charge तो इस पर होता है Plus Charge और Anaerobic Bacteria जो हमारे टैंग में होता है वो O2 माइनस प्रोडियूस करता है यानि O पर होता है Minus Charge जब ये O2 माइनस इससे react करता है किससे react करता है अरे वो ही हमारा Ammonium से NH4 Plus से तो ये Plus और ये Minus इसमें हो जाता है जगडा यानि के reaction और Ammonium यानि NH4 Plus पर से ये Charge हट जाता है और जैसे ही ये Charge हटता है Hydrogen हो जाता है आजाद और इसमें chemical reaction होकर ये nitrogen बन जाता है NO2 माइनस यानि Nitrite और फिर एक दो reaction और होकर ये बन जाता है NO3 माइनस यानि Nitrate और इस process को कहते हैं Centrification process और ये सारा process friction of second में होता है हरे यार मैं तो शायद बहुत आगे चला गया फिर से पीछे आते हैं N-Aerobic bacteria की तरफ कि जितना पानी में friction जादा होगा ये N-Aerobic bacteria उतना जादा O2 माइनस produce करेगा तो मतलब ये जितना पानी में friction जादा होगा उतना ये N-Aerobic bacteria जादा ammonium के साथ reaction fast करके उतना जल्दी NH4 को तोड़ देगा और जितना जादा चोटा बबल होगा उतना जादा fast hydrogen उड़ेगा मतलब उसको उड़ने में उतना fast मदद मिलेगी तो इसलिए हम air pump में जो air stone लगाएंगे वो चोटा बबल वाला होना चाहिए बड़े बबल के मुकाबले में छोटा बबल ज्यादा काम करता है best तो यह है कि आप nano bubble वाला stone लगाई है या वो ना मिले तो micro bubble वाला nano से छोटा भी आता है उसको diffuser कहते हैं पर वो काफी costly होता है और हमारे काम और हमारा काम nano या micro से चल जाएगा जो कि हर fish aquarium वाले की दुकान में आसानी से available होता है अब सवाल नमबर तीन जब air देना इतना काम का है तो खुब दबा कर air देते हैं नहीं दोस्तों हर चीज उसकी limit में होती है तो ही फाइदा देती है कोई भी चीज limit से ज़ादा हो तो फाइदा के बज़ाए नुकसान हो जाता है इसी तरह limit से ज़ादा oxygen भी बाइफ लॉक के process के लिए नुकसान दे है इसलिए हमको भी air भी उसी के हिजाब से देनी होगी तो ले दे के आज हमने चार खास बातें जानी है या उस पर बात की है नमबर एक हमको blower नहीं बलके air pressure pump लगाना है जिसको compressor भी कहते है जिसका एक बड़ा फाइदा ये भी है कि blower सिर्फ air लेकर आगे फिकता है और उसकी air में ठंडक होती है compressor के मकाबले में क्योंकि compressor में air पर दबाव आता है यानि pressure ज्यादा होता है जिसकी वएसे air का temperature बाहर की मकाबले में थोड़ा high हो जाता है इसलिए blower से जो air fish tank में जाएगी वो नुक्सान करेगी क्योंकि ठंडी होगी और air pressure pump से जो air fish tank में जाएगी वो थोड़ा घरम होने की वेज़े से पानी की ठंड़क को भी किसी हद तक कम करेगी तो हमको क्या लेना है हमको लेना है air pressure pump और you can say compressor नंबर टू जो दुश्री बात हमने जानी हो यह है कि हम air पानी में सिर्फ DO देने के लिए नहीं कर रहे है बलके पानी का friction बढ़ाने के लिए कर रहे है ताकि process fast हो नंबर तीन air stone micro या nano bubble वाला हमको लेना है ताकि hydrogen उडाने वाला जो अमल है उसमें तेजी आए नंबर चार एक limit में air देनी है ज्यादा air से नुकसान हो सकता है पता नहीं मैं आपको समझा सका के नहीं समझा पाया खेर और हाँ एक चीज को count करना दो भूली गया जो सबसे पहले बात की ती जिसकी बारे में कि air pressure pump हमको LPM देखकर लेना है और pressure देखकर लेना है याने KPA या MPA तो इसको जरूर याद रखिएगा HP उसके बाद में देखना है कि जितना कम HP होगा उतना अच्छा है लेकिन LPM और KPA MPA जो है याने pressure देखकर हमको लेना है ये सबसे main बात है जो हमने शुरुआत में की थी अच्छा अब हमका समझा अरे आपका बागे सर बहुत देर से आया हूँ आपका बयान शुरू हो गया था तो बैट कर सुनने लगा आपने तो हमारा आँख खोल दिया अब तक तो हम यही समझ रहा था कि मचलियों को करण देना है क्योंकि वो एक वीडियो में दिखाया था कि देखो भाई लोग ये 40 टैंग का फाम है और इसमें 2 SP का एर बुलोवर लगा है तो हम समझा कि शायद हर टैंग में थोड़ा थोड़ा करण चाता होगा और मचली लोग सब मिल बाट कर थोड़ा थोड़ा ले ले लेता होगा और फिर जल्दी से बढ़ा हो जाता होगा पर ये तो कहानी ही बिल्कुल उल्टा निकला मतलब के जो आदमी बोले के मोटर सिर्फ HP दे कर खरीदना चाहिए वो एकदम रॉंग नंबर है सर असल में ये सब बातें याने के LPM, KPA, MPA, Pressure ये सब एक्चुली साइन्स की बात है सर आप जिन का जिकर कर रहे हैं उनको साइन्स और साइन्टिस्स लोगों से बहर है वो गोल्ड मेडली साइन्टिस्स के बारे में कहते हैं कि उसको बोलो कि गोल्ड मेडल गले में डालके लटका की हुमे तो उनकी बात जाने दीजिए, छोड़ी हो उनको आईए सर आगे की बात अब आप ही कीजिए आपका डिमांड तो मुझसे ज़्यादा है लोग आपको ज़्यादा सुनना चाहते हैं नहीं नहीं फिर कभी आप बहुत अच्छा समझा रहे हैं हमको भी मज़ा रहा है हमको तो आपका बात सुनना है ना मज़ा आता है आप बोलते बहुत अच्छा हो शुक्रिया सर तो दोस्तों आज की इस मुलाकात में इतना ही नेक्स्ट मुलाकात में हम बात करेंगे कितने पानी में कितना एर देना है किस किस्म का एर पंब लेना है और किस प्रेशर की एर देनी है आज की क्लास खतम अमीद है आपको फाइदा हुआ होगा इस वीडियो को दो तिन बार जरूर सुन लें ताकि दिमार्ग में बैट जाए रिवाइंड करें सुरें मतलब फिर से देख लें क्योंकि आगे काम आने वाला है आगे इसका काम लगेगा तो दोस्तों अगर आप हमारे इस वीडियो पर पहली बार आएं तो आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि एक बार बाया फ्लॉक का इसी सीरीज में इंट्रो आला वीडियो जरूर देखिए अगर आप बाया फ्लॉक को लेकर सीरियस हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो अच्छा होगा जब भी वीडियो पर कोई इंफॉर्मेशन बताऊंगा आपको भी मिल जाएगी अगर कुछ पूछना हो या कमेंट करना हो तो बिल्कुल कर सकते हैं कोई मशवरा देना हो तो जरूर दीजिए हेल्थी सजेशन्स आलवेज वेलकम ग्यान बाटने से बढ़ता है खुछ रहिए और जितना हो सकता है दूसरों की मदद करिए ये फ्री इंफॉर्मेशन दूसरे किसी भाई के काम आ सकती है इस वीडियो को शेयर करके दूसरों की मदद करिए और हाँ किसी बेहन को भी शेयर कर सकते है अगर आप हमारे इस वीडियो को मॉबाइल पर देख रहे हैं तो अपने ग्रूप में शेयर कर लीजिए क्या पता किसी को इसकी बहुत जरूरत हो तो दोस्तों भी जाज़त दीजिए और हमसे जुड़े रहे हैं क्योंकि यहाँ आपको मिलेगी कम्प्लीट इंफॉमेशन और ट्रेनिंग वो भी फ्री विल्कुल मुफ्त शुक्रिया अस्सलाम अलेकुम जैहिन